तो आज हम आपके लेके आए हैं SATA to USB converter, जिसका यूज करके आप अपनी laptop की हार्ड डिस्क को या फिर SSD को आप अपने laptop या डेस्कटॉप में बहुत ही आसानी के साथ इस केबल को लगा के यूज कर सकते हैं, उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो डिटेल में हम आपको बताते हैं किस तरह से इस केबल के माध्यम से कौन-कौन सी हमारी हार्ड डिस्क हमारे laptop या डेस्कटॉप में सपोर्ट करने वाली है और इसका किस तरह से हमें यूज करना है और ये SATA to USB converter cable ये आपकी काम की है भी या नहीं है। तो ये सारी चीज़ हम जानेंगे इस video में, तो प्लीज़ video skip मत कीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले pibox india का ये SATA to USB cable आ जाती है। इसको फटाफट हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने से पहले यहाँ पे लिखा for laptop hard disk and SSD use, और इस बॉक्स पे ज़्यादा कुछ डिटेल और काम की नहीं है, तो फटाफट इसको हम ओपन करते हैं। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये SATA to USB converter और एक इसका पैकेट मिल जाएगा जो कि इसको कैरी करने के लिए है, और बाकी एक यहाँ पे जो है पेपर मिल जाएगा जिसमें लिखा हुआ है कौन कौन सी चीज़ें आप यूज कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ पे व्हाट्सअप सपोर्ट दिया तो आप इसका सपोर्ट ले सकते हैं। तो इसको रखते हैं साइड में फटाफट। तो इस थैले को रख देते हैं अलग क्योंकि इसका काम अभी हमें नहीं है। और यहाँ पे यूएसबी पे कैप लगा मिल जाएगा जो कि सेफ्टी कैप, इसको निकाल देके अलग रख देते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारी SSD होती है, ये हमारी SSD है, ये हमारी laptop की हार्ड डिस्क है और ये हमारी डेस्कटॉप की हार्ड डिस्क है। ये इतनी प्रकार की हमारी हार्ड डिस्क होती हैं जिसमें सब में सेम पोर्ट होता है, सेम जो है ऑप्शन होता है। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी सेम पोर्ट है, इसमें भी सेम वही है, इसमें भी सेम यही है। मतलब यहाँ पे जो जो भी हार्ड डिस्क या SSD आती है सब में यही पोर्ट आपको मिलेगा सेम साइज का। तो मतलब ये सब में लगने वाला है, ऐसा नहीं है क्योंकि यहाँ पे ये जो केबल हमारी ये कन्वर्टर है, यहाँ पे इन दोनों को सपोर्ट करेगा, ये हार्ड डिस्क या SSD को सपोर्ट करेगा क्योंकि इसकी पावर ज़्यादा होती है, ये बड़ी साइज होती है तो इसमें पावर ज़्यादा लेता है। तो यहाँ पे अलग से पावर लगाने का ऑप्शन नहीं है, इसलिए ये हार्ड डिस्क सपोर्ट नहीं करेगी। मैं आपको laptop पे भी चेक भी कराता हूँ स्टेप बाय स्टेप कि SSD लगा के पहले चेक कराऊंगा, फिर ये वाली हार्ड डिस्क लगा के चेक कराऊंगा laptop में जो लगती है, फिर डेस्कटॉप में जो हार्ड डिस्क लगती है इस साइज की मैं उसको भी लगा के चेक कराऊंगा। आप रिस्पॉन्स देख लीजिएगा खुद कौन सी सपोर्ट कर रही कौन सी नहीं सपोर्ट कर रही है। और ये कन्वर्टर मैंने पहले बताया ये तीनों में लग जाएगा। तो बहुत सारा मैंने आपको थ्योरी ज्ञान दे दिया है, तो फटाफट प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे laptop हमारे सामने मौजूद हो चुका है। तो laptop में अभी इस केबल के माध्यम से जो SSD जो हार्ड डिस्क हमारी स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ लगा के चेक कराऊंगा मैं आपको। तो यहाँ पे सबसे पहले SSD को लगा देते हैं। SSD को लगाने के लिए बहुत बड़ा पहाड़ आपको नहीं खोदना है, या फिर हार्ड डिस्क को लगाने के लिए बहुत बड़ा पहाड़ नहीं खोदना है आपको। सिंपल यहाँ पे जैसे कटिंग पॉइंट दिया है, सेम कटिंग पॉइंट को आपको देख के इसमें देखना है, सिर्फ इंसर्ट कर देना है, बस इतना सा काम है, लग गया। फिर इसके बाद इस यूएसबी केबल को आपको अपने laptop या डेस्कटॉप किसी में भी इंसर्ट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं laptop में यूएसबी प्लगिंग का साउंड आ चुका है और यहाँ पे SSD में जो हमारे पार्टीशन था वो ऑटोमेटिक ओपन होकर आपके सामने डिस्प्ले पे आ चुका है। आप this PC में जाके भी चेक कर सकते हैं, this PC में देख सकते हैं ये हमारी SSD शो कर रही है। अगर हम यहाँ पे SSD का जो है केबल निकालते हैं जो हमने इस केबल के माध्यम से लगाया था SSD को, यहाँ पे देख सकते हैं पार्टीशन गायब हो चुका है। और मान लीजिए पार्टीशन आपका यहाँ पे नहीं शो कर रहा है तो आपको क्या करना है, तो आपको दिस पीसी पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद मैनेज पे जाना, ऊपर से थर्ड नंबर मैनेज का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे मैं जूम कर देता हूँ जिससे आपको क्लियर समझ में आ जाए। फिर उसके बाद यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट में जाना है आपको। अब यहाँ पे आपको डिस्क मैनेजमेंट में आने के बाद यहाँ पे डिस्क आपको मिल जाएगा। ये डिस्क जीरो है जो कि मेरे laptop में हार्ड डिस्क लगी हुई है पहले से, और डिस्क वन ये जो है जो, जो मैंने साटा केबल के माध्यम से यूएसबी साटा कन्वर्टर के माध्यम से जो SSD लगाई हुई है, चाहे आप हार्ड डिस्क लगाएंगे वो यहाँ शो करेगा, तो यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं, या आप जो है डिवाइस मैनेज में जाके यहाँ से आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। डिवाइस मैनेज में जाने के बाद डिस्क ड्राइव में आप आइएगा। डिस्क ड्राइव पर जैसे डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक SSD हमने जो अभी अलग से लगाई वो शो कर रही है, एक हार्ड डिस्क जो पहले से लगी थी वो शो कर रही है। तो यहाँ पे इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस SSD को मैंने निकाल दिया है, ये SSD हमारी ओके, मतलब इस केबल से हमारी SSD चल रही है। अब यहाँ पे इस हार्ड डिस्क को हम लगाते हैं जो कि laptop में हमारी हार्ड डिस्क लगती है ये। अब इसका भी यूएसबी प्लगिंग करते हैं और यहाँ पे यूएसबी प्लगिंग का साउंड भी आ चुका है। और हार्ड डिस्क में जितने पार्टीशन थे स्टेप बाय स्टेप सारे पार्टीशन ओपन हो गए। कुछ ड्राइव हमारी फॉर्मेट नहीं थी तो वो फॉर्मेट मांग रही है, तो इसको अभी कैंसिल कर देते हैं। मुझे सिर्फ आपको चेक कराना है कि यहाँ पे शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे दिस पीसी ओपन करते हैं। दिस पीसी में देख सकते हैं जो हार्ड डिस्क के हमारे पार्टीशन थे यहाँ पे सारे पार्टीशन वो आ चुके हैं। और इसके साथ यहाँ पे मैं आपको बताना भूल गया था कि यहाँ पे इंडिकेट के लिए यहाँ पे ब्लू लाइट और रेड लाइट दोनों यहाँ पे जलती है। तो यहाँ पे हमारे इस laptop साइज की हार्ड डिस्क भी शो कर रही है, तो इसको भी हमने निकाल दिया है। अब यहाँ से पार्टीशन सारे गायब हो चुके हैं और यूएसबी केबल हमने निकाल दिया। अब इसके बाद लास्ट में बारी जो डेस्कटॉप साइज हमारी हार्ड डिस्क होती है इसको लगा के हम देखते हैं। तो इसमें भी केबल को हम इंसर्ट कर देते हैं। अब इसका यूएसबी प्लगिंग करते हैं laptop में। तो यहाँ पे यूएसबी प्लगिंग का साउंड आ चुका है हमारे laptop में। तो देखते हैं यहाँ पे laptop में दिस पीसी में हमारी ड्राइव शो करती कि नहीं करती है। तो यहाँ पे दिस पीसी में हमारी इस हार्ड डिस्क की ड्राइव नहीं शो कर रही है। तो अब डिस्क मैनेजमेंट में जाके चेक करते हैं। तो सबसे पहले दिस पीसी पर राइट क्लिक करेंगे, मैनेजर पे जाएंगे, फिर यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट में जाएंगे। अब यहाँ पर भी अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर सिर्फ डिस्क वन में एक जो है नो मीडिया ड्राइव करके शो कर रहा है। बाकी इस हार्ड डिस्क में जो भी पार्टीशन है या फिर इसका जो है साइज जो है यहाँ पे लोकेट नहीं कर रहा है। और इसके साथ यहाँ पे लाइट इंडिकेट कर रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है कि यहाँ पे ये ड्राइव का जो है बता तो रहा है लेकिन पूरा जो है एक्सेस नहीं हो रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इसकी पावर कैपेसिटी ज़्यादा होती है, इसको ज़्यादा पावर की रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए यहाँ पे जो है ये प्लगिंग तो कर रहा है, बता तो रहा है कोई चीज़ है जो हम इस laptop में अटैच किए हुए हैं एक केबल के माध्यम से, लेकिन पूरी तरह से इसको एक्सेस ना करने की वजह से या पूरी तरह से इसको पावर ना मिलने की वजह से यहाँ पे ये रीड नहीं कर पा रहा है। और क्योंकि यहाँ पे कंपनी की तरफ से बताया भी गया था कि सिर्फ इस केबल को आप जो है laptop हार्ड डिस्क या SSD को यूज करने के लिए है, मैंने सिर्फ यहाँ पे आपको चेक करा दिया था कि मान लीजिए बहुत लोग हों कि ये कन्फ्यूजन हो, नहीं हो सकता आपके इस हार्ड डिस्क में भी ये केबल चल जाए, इसलिए मैंने चेक करा के आपको लाइव प्रैक्टिकल दिखा दिया है, जिससे आप कंफर्म हो पाए कि ये केबल सिर्फ हम जो है laptop Hard Disk या इस SSD में इस केबल को हम यूज करके इसको यूज कर सकते हैं। तो I hope आपको इस video में समझ में आ गया होगा किस तरीके से pibox india का SATA to USB cable use करके हम अपनी laptop की Hard Disk या SSD को इस केबल के माध्यम से अपने laptop या डेस्कटॉप में एक्सेस कर सकते हैं, उसमें डेटा कॉपी कर सकते हैं या उसमें किसी अन्य प्रकार का डेटा मूविंग या कॉपिंग आप कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। तो अगर इस video से आपको थोड़ा सा भी सपोर्ट मिला होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर हमें सपोर्ट करिएगा और बेल आइकन पर ऑल क्लिक कर दीजिएगा, जिससे हर video का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। और video को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और इसके साथ इसको अगर बाई करना है तो इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो अमेजॉन के थ्रू कुछ ना कुछ तो आप बाई जरूर करते होंगे, तो इसका लिंक मिल जाएगा। हमारे लिंक के थ्रू अगर बाई करेंगे तो थोड़ा सा सपोर्ट मिलेगा हमें। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक से, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।